Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ हरे भरे कबाब की रेसिपी, जो कि हम बनाने वाले हैं LG charcoal microwave में। लेकिन यदि आपके पास चारकोल मॉडल नहीं है तो आप सिंपल अपने माइक्रोवेव में इसे बेक करके बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आखिर हमने इन कबाब को किस तरह से तैयार किया है। तो सबसे पहले तो हम ले लेते हैं एक कढ़ाई और उसमें मैंने डाल दिया है दो कप पानी और गर्म होने के लिए रख दिया था, गर्म हो चुका था। तो अब मैं इसमें डालूँगी एक बंच पालक की और इसको बारीक काट के हम डालेंगे और इसे अब हम थोड़े से तीन से चार मिनट के लिए कुक करेंगे और इसे हमें ढक के बिल्कुल भी कुक नहीं करना है, जिससे इसका ग्रीन कलर बना रहता है, जिससे हमारे कबाब भी अच्छे ग्रीन ग्रीन बनते हैं। तो तीन से चार मिनट के लिए हमें इसे इसी तरह से खुला पकाना है और जब ये कोई तीन से चार मिनट में कुक हो जाएगी तो हम उसका सारा पानी अलग कर देंगे और मैंने पालक को अलग करके इसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। तो जब तक हमारी पालक ठंडी होती है हम इसका एक मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए डाला है तीन से चार हरी मिर्च। उसके बाद इसमें डालेंगे एक कटोरी बीन्स, इसे भी मैंने बारीक काटा हुआ है। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी दो शिमला मिर्च, जिसको मैंने बारीक काट के डाला है। और इन सारी चीज़ों को हमें भूंजना है। और उसके बाद ऐड करेंगे हम यहाँ पर हरे मटर। तो यहाँ मैंने 200 ग्राम हरे मटर लिए हैं और इसको भी हम डालेंगे और अच्छी तरह से इसे भूंजेंगे। तो इन सब सारी चीज़ों को हमें खुला ही भूंजना है। चार से पाँच मिनट के लिए हम इसे भूंजेंगे, जिससे कि जो हमारे मटर हैं और जो सारी सब्जियां हैं वो कुक हो जाएंगी। ढक के बिल्कुल भी कुक नहीं करना है, खुले ही आपको पकाना है। ये देखिए चार से पाँच मिनट तक हमने इसे कुक किया और हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। और अब इसमें ऐड करने वाले हैं आठ सौ नौ नौ करीब, आठ से नौ करीब मैंने यहाँ पे लिया है लहसुन की कलियाँ। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जिंजर और इसको भी एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। उसके बाद जब ये कुक हो जाएगी और थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो हम इसे मिक्सी में डाल के इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो अब हम इसे मिक्सी में डाल लेते हैं और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो सारी चीज़ों को मैंने इसमें डाल लिया है। पालक को भी मैंने अच्छी तरह से पीस के रख लिया है, वो मैं इसकी क्लिप यहाँ पे ऐड नहीं कर पाई हूँ। तो उसको भी ये ठंडा हो गया था तो मैंने अलग से पीस लिया है। और अभी मैं इसमें ऐड करूँगी हरी धनिया और उसके बाद इसमें ऐड करने वाले हैं हम नमक। तो जितने आप कबाब बना रहे हैं उस हिसाब से आप यहाँ पर नमक ऐड कर सकते हैं। तो नमक ऐड करने के बाद इसमें डालेंगे हम एक चम्मच अमचूर का पाउडर, जिससे इसमें एक टेंगी सा फ्लेवर आता है जो बहुत ही अच्छा लगता है। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हाफ चम्मच जीरा का पाउडर और ये जो भूंजा हुआ जीरा है उसका पाउडर है। और इन सारी चीज़ों को हम मिक्सी में डाल के हम अच्छी तरह से इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है और नीचे मैंने पालक का पेस्ट भी डाला हुआ है, वो मैंने पहले ही पीस के रख लिया था जब वो ठंडी हो गई थी। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे तीन से चार बॉयल्ड आलू और इनको भी इस तरह से मसल मसल के हमको डालना है।
तो इसमें मैंने तीन से चार करीब बड़े बड़े आलू थे तो उसको डाला है। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी चार ब्रेड। इसको मैंने पानी में थोड़ी देर सोक कर लिया था। उसके बाद मैं इसे मसल के डाल दूंगी। ये हमारी जो जो कबाब हैं उसको अच्छा सा टेक्सचर देता है, साथ में एक बाइंडिंग भी देता है। और यदि हमारा मटेरियल गीला है तो उसे भी थोड़ा सा सूखा करने में हेल्प करता है। तो इसको पहले आपको इस तरह से अच्छी अच्छी तरह से इस तरह से मिलाना है जिसमें कोई भी पीसेस ना बचे, आलू के, मटर के, कुछ भी नहीं। अब मैं एक पटेटो मेशर लूँगी और उसको इस तरह से दबा दबा के अच्छी तरह से इस तरह से दबा दबा के मैं पूरा मैश कर लूँगी जिसमें कुछ भी पीसेस ना बचें, क्योंकि आलू और मटर के थोड़े बहुत पीसेस बच जाते हैं तो वो इससे ख़त्म हो जाएंगे। तो आप ये देख सकते हैं मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पीस लिया था। और अब मैं इसमें डालूँगी तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर, जिससे कि जो हमारे कबाब्स हैं वो थोड़े से सूखे सूखे बनेंगे, क्योंकि पालक को हम कितना भी पानी अलग करते हैं पालक थोड़ी सी गीली ही रहती है। तो तीन से चार चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल लिया है। यदि आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप तीन से चार चम्मच मैदे को डाल लीजिए। और फिर भी यदि आपका ये जो मसाला है सूखा नहीं होता है तो आप इसे पाँच से दस मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ना तो ये अच्छी तरह से सूख जाएगा। तो अब हम ले लेते हैं बेकिंग ट्रे और उसमें लगा देते हैं ऑयल। तो ये हमारी जो बेकिंग ट्रे है हमें माइक्रोवेव के साथ ही मिली थी, तो उसमें हमें इस ऑयल लगा दिया है। और अब हम बना लेते हैं सारे कबाब। तो कबाब का मसाला ले लेते हैं और कबाब बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हाथ में थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे जिससे हमारे कबाब हैं वो चिपकेंगे नहीं हाथ में। तो इस तरह से गोल गोल कबाब तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से सारे कबाब करेंगे हम तैयार। जब तक कबाब तैयार करते हैं, यदि आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा। कुछ भी दिक्कत होती है माइक्रोवेव से संबंधित आप बिल्कुल कमेंट करिएगा, मैं बहुत जल्दी रिप्लाई देने की कोशिश करती हूँ। तो आप ये देखिए सारे कबाब हमारे बन चुके हैं। इसी तरह से हम सारे कबाब बनाते जाएंगे। जितना आपका ट्रे में बनते जाएं आप उतना बना सकते हैं। बस इसको थोड़ा थोड़ा सा गैप रखना है, एकदम चिपकाना नहीं है। और मैंने ऊपर से लगा दिया है काजू। तो अब हम चलते हैं माइक्रोवेव में। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने हाई रैक। तो जैसे मैं इसमें दिखा रही हूँ, यदि आपका चारकोल मॉडल नहीं है तो आप कन्वेक्शन मोड सेट करिएगा 200 डिग्री पर, उससे पे इस तरह से बनाइएगा। तो हम यहाँ पे देखिएगा यहाँ चारकोल है तो चारकोल के बटन को प्रेस किया। अब हम मीनू से सेट करेंगे कि किस मीनू पर किस नंबर पर कबाब की रेसिपी सेट है। तो यहाँ पर टेन नंबर पे मटर कबाब हैं, तो मैंने स्टार्ट की बटन को प्रेस किया और उसके बाद में इसका वेट सेट करना रहता है। तो मैं यहाँ ज़ीरो पॉइंट फोर वेट सेट कर रही हूँ। ये बहुत ध्यान से करिएगा, आपने जितना भी वेट का लिए हैं कबाब, जितने भी सारे मसाला आपको लगे कि हाँ इतना वेट है तो आप उस हिसाब से वेट सेट करिएगा, क्योंकि ऑटो मेनू है तो खुद से ही सारी चीज़ें यहाँ पे कुक होती हैं। तो आप वेट को बहुत ध्यान से यहाँ पे सेट करिएगा। आफ्टर फाइव मिनट्स एक छोटी सी बीप आती है, तो जैसे ही फाइव मिनट्स के बाद बीप आएगी हम इसे निकालेंगे और सारे कबाब्स को पलट देंगे। ये देखिए सारे कबाब्स को हम निकाल के पलट देते हैं। और जो लोग हैं कि चारकोल मॉडल नहीं है वो कन्वेक्शन पर 200 डिग्री पर 15 से 20 मिनट के लिए इन्हें बेक करेंगे तो आपके हरे भरे कबाब तैयार हो जाएंगे। तो मैं सारे कबाब्स को पलट दिया है और अब हम रख देते हैं इसे माइक्रोवेव में। तो ये देखिए पलट दिए हैं, अब इनको रख देते हैं फिर से माइक्रोवेव में।
और फिर से अब हम स्टार्ट की बटन को ऑन करेंगे तो फिर से ये कुक होना स्टार्ट हो जाते हैं। ये देखिए, तो जैसे ही थोड़ा सा टाइम और बचता है, आधा मिनट का टाइम और बचता है, तब एक छोटी सी बीप का और साउंड आता है। तो जैसे ही वो बीप का साउंड आएगा आपको फिर से इन्हें निकालना पड़ेगा और पलटना पड़ेगा इन सारे कबाब्स को। तो बहुत धीमी आवाज़ आती है बीप की, इसलिए आपको बीप सुनते रहना पड़ेगा। तो अब देखिए थोड़ा सा फोर्टी वन सेकेंड्स बचे हुए हैं और ये बीप का साउंड आया था। तो अब इन सारे कबाब्स को निकालूंगी और इन सारे कबाब्स को मैं पलट दूँगी। तो ये सारे कबाब इस तरह से अच्छे से पलट दे रहे हैं। गरम है, थोड़ा हल्के हल्के हाथों से हम जल्दी से इस तरह से पलट दे रहे हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है और बहुत ही अच्छा लुक आया है, बहुत ही अच्छे लगते हैं, टेस्टी, बिल्कुल क्रंची क्रंची, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। एक बार आप इस तरह से बना के देखिए। साथ में चारकोल में बना रहे हैं हम इसमें, तो उसकी बहुत अच्छी खुशबू भी आती है सौंधी सौंधी। और अब हमने स्टार्ट की बटन को ऑन कर दिया है और बस हमारे फोर्टी वन सेकेंड्स में हमारे जो कबाब हैं वो बन के तैयार हो जाएंगे। तो इस तरह से आप, यदि आपके पास एलजी का चारकोल मॉडल है तो चारकोल में जो मटर कबाब की रेसिपी सेट इसमें सेट हुई है, आप उसमें ये हरे भरे कबाब बना सकते हैं। और ये देखिए जो हमारे हरे भरे कबाब हैं बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो चलिए मैं इनको दिखाती हूँ आपको पास से किस तरह से हैं। ये देखिए, ये हमारे हरे भरे कबाब तैयार हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे तैयार हुए हैं ये। तो आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye, thank you so much.